धनपाज जिले में इन दिनों चोरों का आतंग काफी बढ़ गया है आये दिन चोरी की घटनाएं घट रही हैं जादा तर बंद घरों को चोर अपना निसाना बना रहे हैं ताजा मामला सदर्थाना छेतर के बजरंग बिहार कोलोनी का है बीते राज बजरंग बिहार कोलोनी में इसेद एक बैंक कर्मी की घर चोरों ने अपना निसाना बनाया दर्वाजे का ताला तोर चोर घर में रखे लाखो रुपए की संपती लेकर फरार हो गया घटना की सूचना पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस मामले की चाच परताल में चुटी है चोरी हुए संपती का फिलाल सही सही आकलन नहीं हो सका है ग्रेह स्वामी के पहुँचने पर ही चोरी की वास्तविक संपती का आकलन किया जा सकेगा भुप्त भोगी बैंक कर्मी के भाई चंद्रसीखर रजक ने बताया कि यह घर उनके भाई सत्यनरायन रजक का है उन्हें फोन पर घर में चूरी हो जाने की सूचना उसके भाई ने दी जिसके बाद फॉरण वह मौके पर पहुँच घर के दर्वाजे का ताला तुटा हुआ देखा सारा समान बिख्रा पड़ा हुआ है इसके साथ ही आलमारी का लॉक तुटा हुआ है आलमारी में रखे समान भी बिख्रा पड़ा हुआ है उन्होंने बताया कि करीब धाई लाग के गहने और नगदी अल्मीरा में रखे हुए थे वह सभी गायब है चंदर सेखर रजक ने बताया कि उनका भाई सत्यनारायन बैंक ओफ इंडिया की राची साखा में कारे रत है 25 दिसंबर किर्शमस के मौके पर वर्राची परिवार के पास गय हुए है थे घर में ताला बन था धनसार थाना छेत्र के मनेटा पूरे परिवार अपने घर में है धेया बजरंग बिहार कॉलरी में उसके भाई ने अपना खर बनवाया था जहां पूरे परिवार के साथवर रहत रहते हैं कि अध्यूली हम लोग मनेटार में रहते हैं मेरे भाई साब यहां पर बैंक में सर्विस करते हैं तो पचीज दिसंबर के सिलसिले में उनकी फैमिली यहां पर राती है तो गये थे मिलने के लिए कि छुटी के दिने थोड़ा हूँ है इंजोई करेंगे इस और आन हम पता नहीं था कि बाहर गये हुए असो टाइम के लिए गये तो बोल के नहीं गये चलाएंगे तो अभी कि सुछना मिले मेरे बड़े भाई के द्वारा की खर्णों हाच्योगी हो गया हूँ तो यहां देख रहा हूँ पुरा समान में बिकर हूँ अभी भाई स्राप से और अभी जी से बात हुए हमारी कि कम जगम ड़ायलापुर्पा का समान था आमारी में देख रहे हैं पुर आपसा में दिखा ही है और यह बहुत तो वाई